नमस्कार, स्वागत है आप सबका Radhika's Kitchen में। आज मैं बना रही हूँ हाफ़ के जी का स्ट्रॉबेरी केक। इसके लिए मैंने यहाँ पे 200 सौ के कप से डेढ़ कप वेनिला का प्रीमिक्स लिया है। अब इस प्रीमिक्स में पानी ऐड करके मिक्स करना है। इसमें अब डेढ़ टेबल स्पून ऑयल और फोर ड्रॉप्स स्ट्रॉबेरी इमल्शन के ऐड करने हैं। इमल्शन में कलर और टेस्ट दोनों होता है। अगर आपके पास स्ट्रॉबेरी का इमल्शन नहीं है तो इसकी जगह स्ट्रॉबेरी का एसेंस और लिक्विड पिंक कलर आप ऐड कर देना। अब इस बैटर को अच्छे से मिक्स करना है। मैंने यहाँ पे छः इंच का केक टिन लिया है। इसे ऑयल से ग्रीस कर लिया है और बटर पेपर भी डाल दिया है। अब इसमें बैटर डालकर 180 डिग्री सेल्सियस पे 25 से 30 मिनट के लिए इसे बेक कर लेना है। केक स्पॉन्ज को अभी थ्री लेयर्स में कट कर लेना है। मैंने यहाँ पे मालाज कंपनी का स्ट्रॉबेरी क्रश लिया है। अब ये क्रीम में थोड़ा सा ऐड करके मिक्स कर लेना है क्रीम को। सबसे नीचे वाली लेयर को शुगर सिरप से सोक करना है और ऊपर क्रीम लगा लेनी है। एक एक बेस थोड़ा सा ऊपर की ओर उठा हुआ है, इसलिए ये टर्निंग टेबल से हिल रहा है। तो मैं अभी ये टर्निंग टेबल के ऊपर किचन टॉवल रख देती हूँ और उसके ऊपर ये बेस रखती हूँ। इससे अभी ये बेस हिलेगा नहीं और केक को अच्छे से फिनिशिंग करनी आएगी। अब क्रीम को प्लेन करने के बाद इसके ऊपर स्ट्रॉबेरी का क्रश ऐड करना है और इसको भी पैलेट नाइफ से अच्छे से प्लेन कर लेना है। सबसे ऊपर वाली लेयर को उल्टा करके रखा है और जहाँ पर जगह खाली है वहाँ पर क्रीम से फिलअप कर लेना है। फ़र्स्ट लेयर की तरह ही सेकेंड लेयर को भी सेम प्रोसेस करके लेनी है। अब सबसे नीचे वाली लेयर को उल्टा करके रखा है और इसे भी शुगर सिरप से सोक कर लिया है और केक को अभी क्रम कोट करना है। अब क्रीम से पूरे केक को कोट कर लेना है। मैं यहाँ पर पैलेट नाइफ से ही डायरेक्ट क्रीम लगा रही हूँ। अगर आपको ऐसे डायरेक्ट पैलेट नाइफ से क्रीम ना लगाने आए तो आप इसकी जगह पाइपिंग बैग में क्रीम भरकर उससे भी कर सकते हैं। ऊपर साइड में भी क्रीम लगानी है। कार्ड से या स्क्रैपर से केक को प्लेन कर लेना है।
यहाँ पर मैंने पिंक जेल कलर लिया है, इसके दो ड्रॉप्स क्रीम में डाल के लेने हैं। मुझे यहाँ पर डार्क कलर चाहिए, इसलिए मैंने जेल कलर का यूज़ किया है। अब इस क्रीम को पाइपिंग बैग में भर लेना है और केक के नीचे साइड में ऐसे दो लाइन बना के लेनी है। ये शेड पूरे केक पर नहीं चाहिए, बस नीचे की साइड में चाहिए, इसलिए बस दो लाइन बना के इसे कार्ड से प्लेन कर लेना है। ऊपर साइड में भी प्लेन करके लेना है केक को। मैंने यहाँ पे नूर एन वन का नोज़ल लिया है। या भी पाइपिंग बैग में भरकर जो पहले पिंक क्रीम बनाई थी वही भर लेनी है। अब केक के ऊपर इससे रोजेस बनाने हैं। थोड़ी दूरी पर ये रोजेस बनाने हैं, पास पास में नहीं। नूर एन वन का नोज़ल बहुत ज़्यादा डिज़ाइंस में काम में आता है, तो ये आपके पास ज़रूर होना चाहिए। इसके बाद मैंने लिया है नूर फोर्टीन का नोज़ल। अब ये भी पाइपिंग बैग में डालकर जो पिंक क्रीम है वही डाल के लेनी है। और जहाँ पर ये रोजेस बनाए हैं उसके बीच में जहाँ जगह खाली है वहाँ पर ऐसे छोटे स्टार्स बना के लेने हैं। पहले ज़्यादा बनाने हैं, फिर थोड़े, फिर और थोड़े। तो जहाँ पर जगह खाली है वहाँ पूरे में ऐसे स्टार्स बना के लेने हैं। अभी इसी नोज़ल से नीचे साइड में भी स्टार बनाने हैं। ये थोड़ी दूरी पर बनाने हैं, बीच में और एक स्टार के लिए जगह छोड़नी है, वो दूसरे कलर से बनाएंगे इसलिए जगह छोड़ी है। और मैंने एक क्लोज स्टार वाला नोज़ल लिया है, इस पर कोई नंबर नहीं है, लोकल है। अगर आपके पास ये नोज़ल नहीं है तो आप इसकी जगह नूर फोर्टीन वाला ही नोज़ल ले सकते हैं, दोनों में कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं है। इसे अभी पिंक जो हमने स्टार्स बनाए थे उसके ऊपर ऐसे फ्लावर की डिज़ाइन बना लेनी है। पिंक और वाइट का कॉम्बिनेशन बहुत ही सुंदर दिखता है।
अभी इसी नोज़ल से नीचे साइड में जहाँ पिंक स्टार बनाए थे, वहाँ पर ये ऐसे स्टार की डिज़ाइन बना लेनी है। ये वही फोर्टीन नंबर का नोज़ल है, जिसे नीचे में स्टार की डिज़ाइन बना के ली है। अभी मैंने जो वाइट कलर के फ्लावर्स बनाए हैं, इसके ऊपर ऐसे स्टार बना लेने हैं छोटे। मैंने यहाँ पर ये शुगर बॉल्स लिए हैं सिल्वर कलर के, जहाँ पर ये छोटे स्टार्स बनाए पिंक कलर के, उसके ऊपर ये शुगर बॉल्स लगा लेने हैं। नीचे साइड में भी जो पिंक कलर के स्टार्स बनाए हैं, उनके ऊपर भी ये शुगर बॉल्स लगा लेने हैं। बीच में जहाँ पर जगह खाली है, वहाँ पर मैंने पिंक क्रीम से नाम डाल के लिया है और शुगर बॉल्स भी डाले हैं। अगर आपको ये वीडियो मेरा अच्छा लगा होगा तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।